जो यहां बोलने की बात है, मुझे बहुत ज़्यादा बोलने की अकल नहीं है और उसकी वज़े ये है कि मैं किसी ना किसी भाशन में ऐसी कोई गड़ड़ी कर देता हूँ कि जो कंट्रोवर्सी हो जाती है। और भाशन करने के फोरण बाद मुझे फिकर रहती है कि कहीं दिल्ली से कोई फॉन तो नहीं आ रहा है, लेकिन मैंने उसकी ज़्यादा परवा नहीं की, मुझे जब माननी प्रदान मंत्री जी ने कहा कि तुम कश्मीर जब बुलाया, उन्होंने मुझे और कहा कि कल जाके उत लेलो कोई वज़े थी जिस वज़े से अगले ही दिन सुबे मैं तो कपड़े भी नहीं लाया था पटना से, तो मैंने पूछा कि मैं तो बहुत आराम से हूँ, विहार में आम मुझे को क्यों भेज रहे हूं, कैने तुम्हें पता नहीं है, किसी को भी भेजूंगा अपने system के आदमी को, तो हुरियत बघावत कर देगी, तुम चरन सिंग जी के साथ रहे हो, तुम भीपी सिंग के साथ रहे हो, तुम अली गड़ से में पी रहे हो, तो तुम्हारी सुईकारियता है, तुम नमस्ते भी कर सकते हो और तुम आदावर जी कर सकते हो, इसलिए मैं तु पुछा के mandate क्या है क्या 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 करना है तो उन्हों ने कहा कि कोई राजनीती नहीं करनी दो काम करने है एक तो ये करना है कि outreach करना है लोगों के बीच में जाना है और development करना है outreach मैंने जिस हिसाब से किया आज मैं safely कह सकता हूं कि जब 377 हटाने की बात आई और मैंने अपने chief security को बताया शाम को के कल 370 हटना है तो उसने कहा कि साब 1000 आदमी मारना पड़ेगा नहीं कहा क्यों नहीं कहा कि यहां तो फारुक अब्दुल्ला के election के दिन 10 आदमी मरते हैं यहां तो बुरान वानी के मरने पे 120 आदमी मरते हैं लोग चड़ जाएंगे राजभून में और मैं तो अपना सामान लेके यहीं आ रहा हूं मैंने का कोई घर राने की ज़र उतनी मैंने पांच महीने यही किया है कि इन लोगों की भावनाओं को समझ के इनको यह समझाने की कोशिश की है कि 200 लड़के लेके दुनिया की दो नंबर की फोज से लड़के तुम कुछ नहीं ले सकते हो जो मिलना है जो मिलना है वो बातचीश से मिलना है लहादा इन में एक सेंस ओफटीग मैंने पैदा कर दिये कि लड़ना निरर्थक है और मैं शोर हूँ एक भी आदमी सड़क पे नहीं आएगा और आप आश्चेरिये करेंगे तीन तीन बार के चीफ इनिस्टर जेल चले गए कोई उनके छुड़ाने के लिए नारा लगाने नहीं आया फिर वो कि जड़े हुए थे कि कश मुझे बोले के आपकी सिक्यूर्टी से कश्मीर पुलिस को अटा के कर दें मैंने का अगर कश्मीर पुलिस मुझे मारेगी तो मेरे लिए सोभाइक की बात होगी मेरी कोई कर्श्मीर पुलिस मत अटा हो चुके मैंने जाते ही उनकी शाहदत का जो उनको रुपया मिलता था वो दुगना कर दिया था उनका हाडशिप एलाउंस बढ़ा दिया और उनका एक शहीद हुआ था इंस्पेक्टर उसके घर पे देश के होम मिनिस्टर को लेके गया था और उनके हाथ से उसके भाई को तत्काल नोकरी दिलवाई थी तो मैंने का मैंने इनमें काम कर रखा है और मुझे ये मैं निश्चिन्त हूं कि ये देश के साथ रहेंगे और आप कोई जानके आज चरिये होगा इद का महिना था तीन सो सतर हट चुकी थी बहुत घवराट थी क्या होगा एक भी कश्मीर पुलिस के सिपाही ने इद के लिए छुटी नी मांगी सब लाइन में रहे और वहीं पे इद मनाई और मैं इसके लिए उनकी तारीफ करता ह कि उन्होंने देश के साथ खड़े रहने का जजबा दिखाया और आज भी कश्मीर में एक सेंस ओफ जिसको कहते हैं न जहां भी दुनिया में ये बगावते हुई है या इंसरजेंसी हुई है वहाँ एक सेंस ओफ फटीग आती है ठक जाते हैं लोग यार छोड़ो कुछ न होना है उस तरह की चीज पैदा हो गई है उसका अब हमको इस्तिमाल करना चीए और अगर उसका इस्तिमाल करके हमने डिवलेब्मेंट किया कश्मीर का यहां बहुत मंतरी रोज बयान दे देते हैं कि हम प्योके लेंगे उनको यह पता नहीं है कि प्योके लेने के क्या-क्य प्योके में चीन का भी इंट्रेस्ट है उसकी सड़क है प्योके लड़ाई से नहीं लिया जाएगा मेरे पास मैंने मैंने बोला प्रेस में और कहार आज भी कह रहा हूं कि प्योके लेने का एक ही तरीका है कि कश्मीर की इतनी तरक्की करो कि प्योके के लोग यह कहने लगे हैं हैं हुआने हम इने साथ जाएंगे और ये ये नमुम्किन काम नहीं है मैंने इसको करके देखा मैंने आउट रिच के नाम पर अपने सारे जो एडवाइजर्स थे उनको कह दिया के हफते में एक दिन सिर्फ शिकायत हैं सुनोंगे सब सब बीम्स को कह दिया हफते में एक दिन सिर्फ शिकायतें सुनोंगे, सारे आईएस लोगों कहा कि तीन दिन गाओं में जाओ, वहीं रहो, और एक मीटिंग तो ऐसी होती है, जिसका फोटो है मेरे पास, जिसमें बुरान वानी का बाप अध्यक्षता कर रहा है, और वो जो दूसरा था, बहुत मशूर जो अभी मरा था, उसका बाप भी वह मौजूद है, और उन्होंने कहा कि ये अफसर हमें मिलते नहीं थे शिन अगर में, इनको हमारे घर पे भेज़ दिया, इससे अच्छी क्या बात है, लोगों ने भूल बजा बजा के उनका सब्सक्राइब और मैं कोई गलत बात कह रहा हूं, तो ये रंदावा जी बैठे हैं यहां, ये खड़े होके मना कर सकते हैं कि ये गलत का है, तो वहां ऐसा महूल बना, मेरे करने से नहीं बना करता तो उपर वाला है, लेकिन जो प्रदान मंतिरी ने नुस्खा दिया था आउट रीच का, आउट रीच की एस्थिती थी, मेरा फोन 24 गंटे खुला रहता था, फोन में खुद अटेंड करता था, और सिर्फ वाटस अप पे एक्शन होता था, एक लड़के का वाटस अप आ गया, उसने का, मैं और मेरी बेहन बोर्ड का इंताम दे रहे हैं, लेकिन मेरे घर में बिजली नहीं है, बिजली की लाइन डेट किलोमीटर दूर है, अगले दिन मैंने उसके यहां जनरेटर भेजा, और इंजिनियर को बुला के कहा, उसने वाइरल कर दिया सारी स्टेट में, कि मेरे वाटस अप पे जनरेटर आ गया, लेकिन मैंने का, बेटे जनरेटर इलाज नहीं है, इंजिनियर को मैंने का, कि तुम पंधरे दिन में डेट किलोमीटर लाइन खिचनी थी, लाइन खीच के इसकी टपनी जोपड़ी में थाओ बच्चा, उसके घर तक बिजली का कनेक्शन गया, और सारे कश्मीर में यह हो गया, कि हमारी सुनवाई होती है, हमारी बात सुनी जाती है, मैं थोड़ा ज्यादर लिखी, यह जरूरी रोज कोई मौका मिलता नहीं, इसलिए मैं बता रहा हूँ, मैं जब गया गया था, तो एक दिन मुझे जो मिरा साहिक है, यह विरेंदर राना, इसने बताया के साथ 20-25 लड़के लड़कियां बाहर बहुर शोर मचारे में कबूला लो उनको, मैं धाई बज़े रात तक भी मिलता था, बिना एपॉइंटमेंट मिलता था, तो उन्हों ने आके बताया, कि हम, यह हमारी मेरिट लिस्ट है, हम पास हुए हैं, मिन्टरू में पास हुए हैं, लेकिन जब एपॉइंटमेंट का वक्त आया, तब महबुबा मुफ्ती ने अपने लोगों को, अपने MLS की लिस्ट लेकर उनको लगा दिया, हम आज तक नहीं लगया हैं, मैंने चेर्मेन बैंक को बुलवाया चुके, बैंक में 60% हमारा हिस्सा था, मैं का, तुम्हें मैं जेल भेज़ दूँगा, अगर ये लड़के नहीं लगाएं, उसने कहा के, साथ, कैसे लगाऊं, ये 15-20 नहीं हैं, ये 582 बच्चे हैं, आप हैरत करोगे कि किसी स्टेट में, 582 बच्चे पास हुए, इंटर्यू में पास हुए सडक पे हों, और नेताओं के बच्चे उन पदों पे बैठे हूँ, ऐसा कहीं अन्याज नहीं, मैंने का, 582 लगाने पड़ेंगे, तो उसने का, कि आप फाइनेंस सेक्रेटी को कह दें, वो हमारे बोर्ड में होते हैं, वो प्रस्ताव ले आएं, हम पास कर देंगे, तीन दिन में उनका प्रस्ताव पास हो गया, और मैंने उसकी घोशना करके, जिम मैं हॉल से निकला, तो बहर सो डेड़ सो बच्चे गुल्दस्ते लिए खड़े थे, मैं भूलता नहीं, एक छोटी सी बच्ची थी, वो मुझे गुल्दस्ता देते वे रोने लगी, मैं क्या हो गया तुम्हारी तुईद हो गई, आज रो क्यों रही हो, के नहीं मैं इसलिए रो रही हूँ, के आज मुझे लगा कि अल्ला है, और अल्ला ने आपको हमारे इलिए बेजा, और आगे जो उसने कहा, वो बहुत पेंफुल चीज थी, उसने कहा, मेरी तो सगाई तूट रही थी, अगर ये नोकरी नहीं होती, तो मेरा उससे वाद, मैंने उससे वादा ले लिया था, कि जब शादी होगी, मुझे जरू बुलाना मैं आउँगा, और मैं हभी भी बुलाएगी, चोटी सी बच्ची थी वो, खेर एनिवे, उस बैंक की मैंने जाँच बिठा दी, वो जेल जाने वाले हैं सब अफसर, तीन चार घपनों की जाँच बिठा के आया हूँ, जिन एक मिनिस्टर का लड़का जेल चला गया, एक मिनिस्टर किलाब चार्शीट हो गई है, और एक बात आपको बता दूँ, चुकि मैं डेड कमरे के मकान में रहता था जब गवर्नर मुआ हूँ, लोग जब मुझे मिलने आते थे, तो सोचते थे, क्या चीज़ है यार, यह यहां डेड कमरे के मकान में पड़ा है, उन्हें में कहना चाहता हूँ, रुपे पैसे से कोई हैसियत नहीं होती, हैसियत आपके केरेक्टर से होती, दो बड़े डील हो रहे थे उस वक जिन में डेडड सो करोड रुपे की रिश्वत थी, और उसमें ऐसे लोग पैसा ले रहे थे, जो प्रधानमंत्री तक जिनकी पहुँच थी, मैंने दोनों कैंसिल किये, मुझे भी कहा गया कि छोड़ो इनको, हम आपको दे देंगे, मैं का मैं तो फकीर हूँ, मेरे पे छेक उड़ते पजामें, मुझे नहीं चाहिए, और मैं प्रधानमंत्री जी को आके बताया के साथ, ये लोग हैं, ये आपका नाम लेते हैं, प्रधानमंत्री ने कहा इनको जेल और भेजो, जाच भी, जाच भी बिठाई उसमें ने, और उन्होंने कहा के करप्शन पे कोई कॉम्प्रमाईज मत करो, तो तीन-चार करप्शन के मामलों में जाच बिठा के आए, मुझे पूरी उमीद है के तीन-चार मिनिस्टर, उनके साहयक, बैंक के चेयर्मेन, ये सब लोग जेल जाने वाले हैं, एक और बात मैं आपसे बताना चाहता हूँ, वहाँ जितना करप्शन दुनिया में नहीं है, सारे देश में 5% मांगते हैं कमिशन, वहाँ 15% मांगते हैं, अमरनाथ की यात्रा पे, अमरनाथ की पहली पूजा गवर्नर करता है, जब मैं गया तो एक हजार बच्चे थे, जो टट्टू लेके आए हुए थे, स्वामी जी एक के बदन पे भी स्वेटर नहीं था, और इनकी अईयाशियां, फारुक अब्दुल्ला के पिताजी स्कूल टीचर थे, लेकिन आज उसके पास तीन एकड़ का मकान, शीनगर में है, दिल्ली में है, दुबई में है, लंदन में है, फ्रांस में है, और कश्मीर का कोई बिजनेस हो कालीन से लेके होटिल तक, सब में उसकी हिस्सेदारी है, यहां से इतना रुपया कश्मीर में गया है, जिसको सब नेताओं ने खाया है, जनता के पास वो रुपया पहुचा ही नहीं है, अब पुरधान मंत्री जी ने एक बहदुरी का काम किया, लाल के लिए से घोशना कर दी, नहीं के मैं सरपंचों के चुनाव कराऊंगा, रुपया सरपंचों के खाते में सीधे पहुचेगा, अब उन्होंने तो कह दिया, चुनाव तो मुझे कराने थे, अब वहाँ जो, जब मैंने देखा के कैसे होंगे, हुरियत ने का हम बायकार्ट करेंगे, फारुक ने का हम बायकार्ट करेंगे, महभूबा ने का हम बायकार्ट करेंगे, मैं दोनों के घर प्रोटोकोल तोड़के, खुशामत करने गया के नहीं, ये चुनाव हमारे लिए नहीं है, तुम्हारे लोगों के लिए, उन्हीं को डिवलिब्मेंट होना पैसम, लेकिन पाकिस्तान का प्रेशर था नहीं माने, और टेरिस्ट ने कहा कि हम जो भी सरपंची का परचा दाखिल करके निकलेगा, उसी को गोली मार देंगे, इश्वर ने ऐसी इज़त रखी और हमारी सिकुरिटी फोर्सेस का इतना बढ़िया इलाइन्मेंट था, कि चार हजार लोग चुने गए, एक छिडिया की कैजुल्टी नहीं हुई, सारे लोग उसमें चुने गए, फिर लोग सभा का चुनाव हुआ, जिसमें फारुख अब्दुल्लाई के चुनाव में शियनगर में नो लोग मर गए थे, एक आदमी की कैजुल्टी नहीं है, भगवान ने सब अच्छे से उतारा, और हमारे प्रधान मंतरी का यश्वरा, वो जो सलावद्दीन है, कश्मीर का जो पार रहता है पाकिस्तान में, उसने कहा कश्मीर के टेर्रिस से, कि वे मेरी नाग कटवादी, मेरी कोई सलाम नहीं ले रहा है पाकिस्तान में, तुमने इतना बड़ा चुनाव हो गया, कोई आदमी नहीं मारा है तो खेर वो तो जो हुआ सो हुआ अब मैं कुल मिला के कहना चाहता हूं कि 377 हट सकता है ये मैं भी नहीं सोचता था और मैं भी ये सोचता था कि पतानी कितना बड़ा उपद्र होगा लेकिन इश्वर की क्रपासे आज वो इतियास हो गया हट गया हम हमारे होम मिनिस्टर ने जिस राजसभा में हमारी मेज़रिटी भी नहीं थी उसमें भी उसको दो तिहाई से पास करा दिया और आज वहां सब कुछ अमनों अमान है लोग खुश हैं मैं इस बात को यहीं खतम करके आपके पास आना चाहता हूं